हेलो एव्रिवान आप सबका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल में जिंगा तुराई की सिंपल सी ग्रेवी जो नौन वेज की ग्रेवी है बना के मैंने तयार कर ली है दिखने में लग रही है सो डिलिसियस वैसे इसकी टेस्ट भी बहुत यह मिधी चलिए बनाना सुरू क कर लेते हैं यहां पर मैंने ले लिया है पांच से साथ दुराई जिसको में अच्छे से छिलका निकाल के इसको वाश कर लोगे यहां पर मैंने पहले से दुराई को वाश कर लिये थे उसके बाद उसको में अच्छे से पिलफ करके फिर से वाश कर लूँगी और इसको में साई जो हम चौप करेंगे न से इस तरह से लंबे लंबे रखेंगे और इसके साथ जह हम आलु को क्ला करेंगे उसको हम छोटे-छोटे पीसे स्समें करेंगे जिसमें क्या होत 20 में करी बहुत ही अच्छी लगती है इस और जरासी पानी देगे पहले एक पेश्ट बना लिए और यहाँ पे मैंने चाठा माटर लिये थे उसको भी मैंने अलग ग्राइंड करके उसकी अलग पेश्ट बना ले करेंगे पैन को गरम और दो चमच बड़ी चमच ओल्ट दे पहले जो अदरक और सुन की पेश्टी सिर् मिर्च और नम्मक और थोड़ी से मेने हल्दी पाउडर दे के 10-15 मिन पकने दी जब और चुटने लगी उसी के बाद ही मैंने टमाटर की पेस्ट यहां पर एड करी है उसके बाद हम इसको कभर कर लेंगे और इसको भी 10 मिन पकने देंगे बस चीकन मसाला धनिया पाउडर डा के फिर से 5-10 मिन हम पकने देंगे जैसे ही ओयल चुटने लगेगी उसके बाद मैंने यहां पर जो काट के छोटे-छोटे चुक्रे में चॉप्ट पेटाटो रखे थे आलू रखे थे ना उसको एड कर लिया है आलू को पकने दूंगी 10 मिन तक और फिर मैं यहां पर एड क चुटने लगी है अब आपको हम बस इसको मिलाते जाना है अब यहां पर मैंने जींगे को रखे थे जो अच्छे से मैंने फ्राय कर लिये थे अब यह दिखिए चोटे-चोटे जींगे और बड़े-बड़े आपको पसंद की हिसाब से आप डाल सकते हो यहां पर डालने के बना के दिखिए आप भी उंग्लिया चाड़ जाएंगी बहुत ही प्यारी रेसिपी है थांक्यू फर वाचिंग प्लीज एक बार इस तरह से बना के तयार करना बाब बाई